स्टार प्लस के सुपरहिट शो नामकरण में आखिरकार वो वक्त आ ही गया जिसका दर्शकों को बेसब्री से इंतजार था। नील और अवनि के फैंस के लिए अच्छी खबर है। दरअसल नील और अवनि के हनीमून ट्रिप की कहानी अब सच्चाई में तब्दील होने वाली है, क्योंकि दोनों ने हनीमून के लिए पैकिंग कर ली है और होटल भी पहुँच चुके हैं, जहाँ दोनों के बीच कोई नहीं है। है तो बस दोनों की आँखों में हसीन सपने जो ना जाने कब से संजोए हुए हैं। नील और अवनि जैसे ही होटल में पहुँचते हैं, दोनों सरप्राइज हो जाते हैं, क्योंकि दोनों के हनीमून को खूबसूरत और यादगार बनाने के लिए होटल के रूम को बेहद खूबसूरती से डेकोरेट किया गया है। बेड को फूलों से ऐसे सजाया गया है जैसे वो फूलों का ही बिस्तर हो। इस तरह के डेकोरेशन को देखकर नील और अवनि की आँखों में अलग ही चमक आ जाती है। दोनों बिना कुछ बोले बेड से एक एक करके फूलों की पंखुड़ियों को हटाते हैं और इस दरमियान दोनों एक दूसरे के बेहद करीब भी आ जाते हैं। बिना कुछ बोले दोनों एक दूसरे की आँखों में खो जाते हैं। होटल के कमरे में खामोशी है, सन्नाटा है, लेकिन फिर भी कमरे में प्यार की बारिश हो रही है। आज नील और अवनि के लब खामोश हैं, लेकिन आँखें हैं जो दिल की जुबां बन गई हैं। शिद्दत की मोहब्बत आँखों से झलक रही है। नील और अवनि दोनों एक दूसरे में खोए हुए हैं, लेकिन अभी भी दोनों के पीछे कोई है जिसे ये सब बिल्कुल नागवार गुजर रहा है। वो हरगिज नहीं चाहता कि दोनों साथ रहें। ये दिल जले कोई और नहीं बल्कि अली और रिया हैं, जो चाहते हैं कि दोनों अलग हो जाएँ और इसके लिए दोनों कुछ प्लान भी कर रहे हैं। अब ये देखना काफ़ी अहम होगा कि क्या अली और रिया अपनी चाल में कामयाब हो पाएँगे या नील और अवनि की जोड़ी हमेशा ऐसे ही सलामत रहेगी। न्यूज़ रूम से तस्कीन हुसैन की रिपोर्ट। सीरियल से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए Hindi Dawk.